हेलो बच्चों, हमने अब तक पढ़ा था प्रतिपक्ष में राम और शंभू के बीच जो संवाद होता है तो शंभू कहता है कि अगर आपने अपने इस अयोध्या के राजा होते हुए अगर सीता का परित्याग किया आपने तो आप खुद ही उनके साथ क्यों नहीं चले गए? क्योंकि आपको अपने वंश के, अपने सूर्य सूर्य वंश का घमंड था, इस चक्कर में आप नहीं छोड़ पाए। तब राम उनको उत्तर देते हैं कि अब आगे बस करो, तुम अपनी बात वाणी को विराम दो, क्योंकि मैंने जहाँ कहीं भी सीता की बात आई तो मैंने चाहे बोले सीता न रही हो, उसकी मूर्ति को रख कर के ही काम चलाया, क्योंकि मैं एक पत्नी व्रत का पालन हमेशा करता रहा हूँ। तो आगे शंबूक कहता है, वो हम पढ़ेंगे अब कि धन्य हो आदर्श पालक, धन्य है आदर्श, क्या न पत्नी त्याग ही तुमको लगा उत्कर्ष। यज्ञ वेदी पर रहेगा स्थान उनका रिक्त, वह पड़ी वन में रहेगी आंसुओं से सिक्त। भूमिजा की कमी कैसे कर सकेगी पूर्ति, मृतिका की नहीं सोने की बनेगी मूर्ति। तो पहले हम शब्दार्थ लिख लेते हैं। पालक पालन करने वाला, उत्कर्ष उन्नति, रिक्त खाली, भूमिजा सीता का एक नाम, मृतिका मिट्टी की। तो यहाँ पर है शंबूक कहता है कि जैसे ही राम ने कहा कि मैं यज्ञ में और मैं सीता की मूर्ति रख कर के सीता का अपने एक पत्नी व्रत का पालन करता हूँ, तब शंबूक कहता है, हे राम धन्य हो आदर्श पालक, हे राम धन्य हो आदर्शों की पालन करने वाले राम, आप धन्य हो और आपके आदर्श भी धन्य हैं, धन्य है आदर्श। क्या न पत्नी त्याग ही तुमको लगा उत्कर्ष। पत्नी का त्याग करने में ही आपको अपनी उन्नति मिल, मिलती रही या मिलने लगी या आपने अपनी उन्नति समझी। राजा और प्रजा के समक्ष आदर तो आदर्श उपस्थित करने के लिए आपने निरीह और निसहाय गर्भवती अबला सीता को वन में निक, वन निकाला दे दिया। ये सब आपने अपनी उन्नति हेतु प्रजा प्रदर्शन के लिए किया और फिर अपने आदर्शों अपने आदर्शों को आदर्शों की महानता के लिए आप कह रहे हैं कि यज्ञ वेदी पर सीता का स्थान हमेशा रिक्त रहेगा। यज्ञ वेदी पर रहेगा स्थान उनका रिक्त, वह पड़ी वन में रहेगी आंसुओं से सिक्त, किसी और स्त्री को नहीं अपनाएँगे। इन सब बातों से आपके बहुरूपीय होने का संकेत मिलता है। सीता जंगलों में अपने आंसुओं में डूबी हुई है और वे अब और ये आदर्शों की दुहाई देते हुए राज भोग रहे हैं।
तो आगे फिर वो कहते हैं, भूमिजा की कमी कैसे कर सकेगी पूर्ति, कि यज्ञ वेदी पर मिट्टी की मूर्ति किस प्रकार सीता का अभाव पूरा कर सकती है। मृतिका की नहीं सोने की बनेगी मूर्ति, जबकि सीता जंगल में है, फिर इतना सब ढोंग क्यों कर रहे हैं। सीता की मूर्ति मिट्टी की नहीं सोने की अर्थात स्वर्ण प्रतिमा बननी चाहिए, क्योंकि सीता मिट्टी के समान नहीं है, वरन उसका महत्व स्वर्ण से कहीं बढ़कर है। तो यहाँ उन्होंने राम के आदर्शों की खिल्ली उड़ाई है शंबूक ने, और आदर्श सिर्फ प्रजा के समक्ष ही नहीं पत्नी के समक्ष भी प्रस्तुत करने होते हैं, ये बात उसने दृढ़ता से रखी है। भाषा सरल है ही बच्चों। आगे फिर है शंबूक कहता है कि राजसी मन तुम्हा मन पर तुम्हारे स्वर्ण का ही राज्य, भूमि पुत्रों का तुम्हें अधिकार अब भी त्याज्य। कब सुना प्रतिपक्ष को तुमने सहित सम्मान, दिया निर्वासन किया वध पक्षधर हो क्या न। करे न्यायालय तुम्हारा मत सदा स्वीकार, बस यही है क्या तुम्हारे न्याय का आधार। अब यहाँ पर और अर्थ शब्दार्थ देख लो पहले। भूमिपुत्र राम के पुत्र, प्रतिपक्ष विरोधी पक्ष, निर्वासन राज्य निकाला। तो यहाँ पर शंभू कह रहा है राजसी मन पर तुम्हारे स्वर्ण का ही राज्य, कि हर कार्य के पीछे हे राम आपका स्वयं का स्वार्थ सिद्ध होना और करना रहा है, उन्हें आदर्श रूप की लालसा संसार में प्रस्तुत करने की अभिलाषा है। तो राजपाट एवं राजसी सुखों को भोगने की लालसा है। स्वर्ण का ही राज्य, भूमि पुत्रों का तुम्हें अधिकार अब भी त्याज्य। और इसी कारण राम ने राज्य का त्याग नहीं किया, सीता का त्याग कर दिया। शंबूक कहता है कि राम के राजसी मन पर हमेशा से ही स्वर्ण का अधिकार रहा है। राजपाट, राजसी वैभव, स्वर्ण, हीरे, मानक, इन सभी के लोभ में वशीभूत होकर राम ने सीता एवं स्वयं के पुत्रों का परित्याग कर रखा है। अपने पुत्रों के साथ रहने एवं पुत्र सुख का अनुभव स्वर्ण के कारण ही राम ने त्याग रखा है। अब कब सुना प्रतिपक्ष को तुमने सहित सम्मान, दिया निर्वासन किया वध पक्षधर हो क्या न। और आगे उन्होंने कहा यहाँ स्वर्ण से आशय यहाँ राजभोग से ही है, क्योंकि सिर्फ सोना ही नहीं लेंगे, राजसी ठाट बाट कह लेंगे इसको हम। तो वे आगे फिर कहता है शंबूक कि राम ने कभी अपने विपक्ष में रहने वालों की बात नहीं सुनी है, वे सदैव अपने पक्ष के लोगों का ही साथ देते थे, विपक्षियों को कभी सम्मान एवं आदर नहीं दिया। अगर किसी ने कुछ कहने की कोशिश भी की तो या तो उसका वध कर दिया या फिर उसे राज्य निकाला दे दिया।
करे न्यायालय तुम्हारा मत सदा स्वीकार, बस यही है क्या तुम्हारे न्याय का आधार। तो अपराध को जाने बिना, समझे बिना उन्होंने हमेशा विपक्षियों के साथ अन्याय किया है। राज न्यायिक सभा हमेशा राम का ही मत स्वीकार करती है। तो अंत में शंभू कहता है इसी बात को लेकर राम से पूछता है कि तुम्हारे न्याय का अधिकार या आधार बस यही है क्या? निरीह एवं असहाय लोगों का वध करना एवं स्त्री जाति का निर्वासन करना, यह राम राज्य की व्यवस्था रही है। अयोध्या की न्यायिक व्यवस्था का आधार वध करना और निर्वासन देना है। तुम्हारा मत सदा स्वीकार, बस यही है क्या तुम्हारे न्याय का आधार? अयोध्या की न्यायिक व्यवस्था के बारे में उन्होंने कहा कि यहाँ तुम्हारी न्यायिक व्यवस्था तो सदा ही आधार का आधार ही सदा वध करना और निर्वासन देना है। राम राज्य को की यश कीर्ति के आधार स्तंभ है। इस प्रकार शंभू राम पर कटाक्ष करता है। तो यहाँ पर न्यायिक व्यवस्था, राम की न्यायिक व्यवस्था पर कटाक्ष किया है शंभू ने। आगे फिर वो कहता है, शंभू कहता है, व्यक्तिगत निर्णय सभी को मान्य हो हर बार, क्या यही होगा तुम्हारी नीति का व्यवहार? यह रहा रावण, उधर है बाली, यह शंभूक, अब न कहना न्याय में तुमने नहीं की चूक। यदि विभीषण ही तुम्हारे न्याय का प्रतिमान, तो वही ज्ञाता, वही त्राता, वही मतिमान। शब्दार्थ देख लो पहले, निर्णय का मतलब होता है फैसला, चूक मतलब गलती, प्रतिमान मानक स्टैंडर्ड जिसको हम कहते हैं तुम्हारे, और ज्ञाता सब कुछ जानने वाला, त्राता रक्षक, मतिमान बुद्धिमान। तो यहाँ शंभूक कहता है कि व्यक्तिगत निर्णय सभी को मान्य हो हर बार, कि आपका स्वयं का निर्णय क्या हर बार सभी को मान्य होगा? और कहने का मतलब यही कि राम सिर्फ निर्णय सुनाते हैं और सभी उसे स्वीकार कर लेते हैं, तो क्या यह व्यवहार नीतिगत है? बस यही है क्या तुम्हारे न्याय का आधार? सॉरी, क्या यही होगा तुम्हारी नीति का व्यवहार? तो तुम्हारा ये व्यवहार क्या आदर्श माना जाएगा? क्या ये व्यवहार तुम्हारा नीतिगत होगा? राम की अपनी नीति अपने अभिमान पर आधारित होती है और बलपूर्वक वह सभी के लिए मान्य होती है। नैतिक दृष्टि से देखा जाए तो यह व्यवहार क्या उचित है? ये शंभू उनसे पूछता है राम से। तो राम के सभी निर्णय अगर देखे जाए तो उनमें यही मिलेगा कि यह रहा यह रहा रावण, तो यह रहा रावण, उधर है बाली, यह शंभूक, न, न कह, अब न कहना न्याय में तुमने नहीं की चूक। रावण उसका वध किया, वह रहा बाली उसका भी वध किया, और फिर शंभूक उसका भी वध। राम ने अपने नीतिगत व्यवहार एवं व्यक्तिगत निर्णय पर ही किया है। शंभूक राम से कहता है कि इन सब का वध करने में तुमसे कोई चूक हुई है, ऐसा मत कहना, क्योंकि ये तुम्हारे व्यक्तिगत निर्णय थे, उनका अपराध भी तुमने तय किया और दंड भी स्वयं तुम ही ने दिया। यदि विभीषण ही तुम्हारे न्याय का प्रतिमान, तो तो वही ज्ञाता, वही त्राता, वही मतिमान। शंभुक आगे कहता है कि विभीषण का उदाहरण देते हुए कहता है कि अगर विभीषण ही तुम्हारे लिए न्याय की मूर्ति है तो फिर वही ज्ञाता है, अर्थात सब कुछ जानने वाला ज्ञानी और ज्ञाता है, अर्थात सभी की रक्षा करने वाला और बुद्धिमान, वही बुद्धिमान है। तो यहाँ विभीषण पर कटाक्ष करते हुए कह रहा है कि विभीषण ही अगर तुम्हारे लिए ज्ञानी, न्याय मूर्ति एवं बुद्धिमान है तो फिर हमें आपकी बुद्धि पर भी संदेह हो रहा है। सही गलत का निर्णय करने में आपसे हमेशा भूल हुई है। विभीषण बंधुघाती था, विश्वासघाती था तथा भाई के रक्त संबंध को धोखा देने वाला था, उसे सही कहना आपकी बुद्धि पर प्रश्न उपस्थित करता है। तो यहाँ पर भी उन्होंने राम के न्याय, न्यायिक व्यक्तिगत निर्णय पर कटाक्ष किया है। और आगे है, फिर दो लाइन और है, तो फिर हम पहले वही पढ़ लेते हैं कि भूलते हो क्यों हमारे पक्ष में हनुमान। अब वो कहते हैं कि तुम ये राम कहते हो, राम कह रहा है, फिर राम की बात आती है यहाँ पर। तो राम अब हम कल पढ़ेंगे बच्चों, राम ने क्या क्या कहा था, क्योंकि ये तो रखा था पक्ष अपना ये शंबूक ने कि किस तरह से आपने इन लोगों का वध किया जिन्होंने आपकी बात को स्वीकार नहीं की। तो अब राम रखेंगे कि मैंने किन किन लोगों का है वो साथ दिया, वो राम अपना पक्ष रखेंगे, वो हम कल करेंगे बच्चों। धन्यवाद।